Hey guys welcome back to my channel LifeCapture Sandhya. और जैसा कि आप सबको पता है कि पितृपक्ष चल रहा है तो पितृपक्ष पर हमारे पितृगण जितने भी हैं, जो लोग मतलब हम लोग को छोड़ के चले गए हैं, वो धरती पर आते हैं अपने बच्चों को आशीर्वाद देने के लिए। तो आज मेरे ससुर जी का श्राद्ध है और मेरे मतलब पापा जी का फ़ोटो अकेले में नहीं था तो इसलिए हम अम्मा के साथ उनका लगाए हैं। तो आज उनकी श्राद्ध की तिथि सप्तमी को पड़ती है तो आज उनका श्राद्ध हम लोग मतलब कर रहे हैं। तो भोजन वगैरह बनाया, पंडित जी को बुलाए हैं और ये मतलब थोड़ा सा सीधा निकालते हैं, हम लोग की तरफ़ बोलते हैं। तो जो अनाज मतलब पंडित जी को भोजन भी कराएँगे और उनको एक मतलब ब्राह्मण का भोजन दान भी करते हैं, पूरा दाल, चावल, आटा, नमक, हल्दी, सब्जी और वस्त्र एक। तो ये मैंने वस्त्र, पैंट शर्ट था मेरे पास तो पैंट शर्ट और ये दक्षिणा उस पर रख देते हैं। और यहाँ मेरा खाना देखिए थोड़ा रेडी हो गया, थोड़ा भी नहीं हुआ है। तो ये आलू गोभी की सब्ज़ी, ये पालक पनीर, ये सलाद कट गया और ये पकौड़े की मैंने तैयारी की है। तो अभी पकौड़ा बनाने जा रहे हैं और ये खीर बन रहा है। तो पंडित जी आने वाले भी आए नहीं हैं तो आ जाएँगे तो पूड़ी और पकौड़ा दोनों तलते जाएँगे तो गरम गरम खाएँगे। तो अब ये पकौड़ा और पूड़ी तल के फिर हम खाना निकाल के पहले पापा जी और पाँच जगह निकाल के दे देंगे। तो यहाँ हम लोगों ने पापा जी के आगे फूल वगैरह मतलब फ़ोटो के आगे चढ़ा दिया है और दीपक जला दिए हैं। अब उसके बाद थाली में खाना निकाल कर लाएँगे। जब तक पंडित जी नहीं आते तब तक ये सब काम कर लेते हैं कि थाली में खाना निकाल के पापा जी के आगे रख देंगे और पाँच जगह जो कुत्ता, गाय, कौवा, चींटी और बाकी चील वगैरह जो है उनको खाने के लिए छत पे और बाहर रख देते हैं पाँच जगह। तो ऐसा पूरे पितृपक्ष भर करते हैं कि खाना अपने पितरों के नाम से निकालते रहते हैं, कुछ बदल बदल के बनाते रहते हैं। तो यहाँ पर हम लोगों ने यहाँ फ़ोटो पर सब फूल और सब चंदन वगैरह लगा दिया है पापा जी की फ़ोटो पर। अब जा रहे हैं हम खाना निकालने। तो जितनी भी चीज़ मैंने बनाई थी मतलब गोभी, अरे लौकी का, आलू का पकौड़ा बनाया था और जितना भी खाना बनाया था वो एक थाली में निकाल कर और पापा जी की फ़ोटो के आगे रख देंगे। फिर उसके बाद हम पांच जगह ये देखिए निकाल दिए हैं। अब ये पांच जगह अब सब रखवा कर फिर पंडित जी आ चुके हैं इस दरमियान तो पंडित जी को खाना देंगे। तो पहले पितरों के नाम से सब निकाल देंगे, फिर ब्राह्मण को भोजन निकालेंगे। तो अब हो गया, देखिए पंडित जी भोजन कर लिए हैं और पतिदेव कर रहे हैं और हाँ पंडित जी अपना सब कुछ बांध रहे हैं। तो ये हमारा आज का पापा जी की श्राद्ध का ब्लॉग था और हम तो ऐसे ही करते हैं क्योंकि मुझे ज़्यादा कुछ आता नहीं, किसी ने बताया भी नहीं। आप लोग कैसे करते हैं बताइएगा।